हेलो फ्रेंड्स, अभी हम डिस्कस करेंगे chapter first real number, class 10th का ये चैप्टर है। Question 4, use Euclid division lemma to show that the square of any positive integer is either of the form 3m और 3m plus 1 for some integer m। तो इसमें क्या कह रहा है कि जब हम किसी भी पॉजिटिव इंटीजर का स्क्वायर करते हैं तो किस फॉर्म में होगा, 3m और 3m plus 1 की फॉर्म में होगा। ठीक है, m कोई भी इंटीजर हो सकता है। तो क्वेश्चन ध्यान से देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या करते हैं इसके अंदर, सोल्व करते हैं यूक्लिड डिवीजन लीमा से। ठीक है, तो by Euclid division lemma we have, तो यहाँ से अपने पास क्या आएगा वो देखिए। तो यूक्लिड डिवीजन लीमा क्या होता है, a is equal to b q plus r। R की जो वैल्यू होगी वो अपने पास क्या होगी, 0 या 0 से ग्रेटर और b से स्मॉलर। ठीक है, r की वैल्यू क्या होगी, 0 या 0 से ग्रेटर और b से smaller. Let b is equal to 3। तो b को जैसे ही हमने 3 लेट किया तो ये अपने पास a किसके इक्वल आ जाएगा, b की जगह क्या रख देंगे, 3। तो ये हो गया थ्री क्यू प्लस आर। और यहाँ पे भी देखिए b की जगह अपने पास कितना आ जाएगा, 3। तो 0 लेस देन इक्वल है r से और r less देन किससे, 3 से। b की वैल्यू पुट कर दी हमने, तो अब यहाँ से r की वैल्यू आ जाएगी। तो अपने पास r कितना आ गया भाई, 0 के इक्वल हो सकता है, तो 0 1 और 2, 3 से लेस होगा तो 3 नहीं आएगा। ठीक है, तो 0 1 2। If, if r is equal to 0, यदि हम इसके अंदर r की वैल्यू क्या रख देते हैं, 0 रखते हैं, तो देखिए क्या आ जाएगा, a is equal to three q plus 0। यहाँ पे a किसके इक्वल हो गया, थ्री क्यू के इक्वल हो गया। अब हमें क्या करना है, स्क्वेयरिंग करना है। ठीक है, तो क्या करेंगे, स्क्वेयरिंग कर लेंगे।
तो जैसे ही स्क्वेयरिंग करेंगे तो इधर तो ये क्या हो गया, एक का स्क्वायर, और इधर ये क्या हो जाएगा, थ्री क्यू का स्क्वायर। ठीक है, तो ध्यान से देखना, थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन, क्यू का स्क्वायर क्या होता है, क्यू स्क्वायर आ गया। लेकिन हमें किस फॉर्म के अंदर चाहिए, ये थ्री एम की फॉर्म के अंदर चाहिए। किस फॉर्म में चाहिए, थ्री एम की फॉर्म में। तो देखिए थ्री इसमें कॉमन ले लेंगे, तो थ्री जैसे ही कॉमन लिया तो अपने पास क्या बच गया, थ्री क्यू स्क्वायर। भाई नाइन को हम क्या नोट कर सकते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, तो थ्री बार ले लिया और ब्रैकेट में ये क्या बच गया, थ्री क्यू स्क्वायर लिख सकते हैं इसको ऐसे। तो ये तो हो गया थ्री और ये अपने पास क्या आ गया, एम की वैल्यू आ गई। ठीक है, तो वेयर यहाँ पे एम अपने पास कितना आ गया, m is equal to three Q square. और अब ये किस फॉर्म के जैसा हो गया, ये तो हो गया थ्री और ये हो गया एम, तो ये क्या हो गया अपने पास, थ्री एम हो गया। ओके, नेक्स्ट अब क्या करते हैं, if r is equal to one, r की वैल्यू क्या लेते हैं, वन लेते हैं। तो देखिए वन रखिए इसके अंदर, तो आर की जगह क्या रख देंगे, वन। ठीक है, तो आर की जगह वन रखेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री क्यू प्लस वन। तो नोट कर देंगे यहाँ पे, नोट करेंगे यहाँ पे a is equal to three Q और आर की जगह क्या कर दिया हमने, वन कर दिया। तो अब क्या करेंगे, स्क्वेयरिंग कर लेंगे। ठीक है ना, तो स्क्वेयरिंग करेंगे तो इधर तो ए स्क्वेयर और इधर अपने पास क्या हो गया, थ्री क्यू प्लस वन का स्क्वेयर बोल रखा है क्वेश्चन में स्क्वेयरिंग। ठीक है, तो इस पॉजिटिव इंटीजर का स्क्वेयर करेंगे तो कोई भी दो नंबर का होल स्क्वेयर, जैसे a plus B का होल स्क्वेयर बताया था क्या होता है, a square plus B square plus two A B, ये होता है। तो ए तो ये क्या हो गया, थ्री क्यू का स्क्वायर, बी कितना हो गया अपने पास, वन का स्क्वायर, तो a square plus B square plus two A हो गया थ्री क्यू, बी हो गया वन। तो यहाँ पे थ्री का स्क्वायर नाइन, क्यू का स्क्वायर क्यू स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन प्लस थ्री टू जा सिक्स, और ये कितना हो गया अपने पास क्यू इंटू वन। अब पावर को डिसेंडिंग ऑर्डर में ही रख लेते हैं। ठीक है, तो कितना हो जाएगा नाइन क्यू स्क्वायर प्लस का सिक्स क्यू प्लस का वन। अब देखिए या तो कौन सी फॉर्म होनी चाहिए अपने पास थ्री एम, या फिर अपने पास क्या होनी चाहिए थ्री एम प्लस वन।
अगर कंप्लीट में थ्री बार आ रहा है तो क्या हो जाएगा, थ्री बार आ गया, एम अंदर बच गया। और अगर वन दिख रहा है तो वन को अलग रख लो और इन दोनों में से थ्री को कॉमन ले लेंगे। दोनों में थ्री आ रहा है तो देखिए थ्री कॉमन लिया तो ये थ्री से डिवाइड होने के बाद कितना बच गया, थ्री क्यू स्क्वेयर, और ये भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा तो कितना बच जाएगा, टू क्यू। थ्री कॉमन लेने के बाद अपने पास ही हो गया, मल्टीप्लाई करके देख लो, थ्री थ्री जा नाइन क्यू स्क्वेयर, थ्री टू जा सिक्स क्यू, और ये क्या हो गया प्लस का वन। तो जब आप इसके अंदर देखेंगे तो वेयर एम की वैल्यू क्या हो गई, थ्री क्यू स्क्वेयर प्लस का टू क्यू, एम अपने पास ये आ गया थ्री क्यू स्क्वेयर प्लस का टू क्यू। ठीक है, तो अब ये अपने पास किस फॉर्म के जैसा हो गया, सो इस इंटीजर का स्क्वायर किसके इक्वल दिख रहा है, थ्री एम प्लस वन की तरह दिख रहा है। ठीक है, और यहाँ पे रखेंगे तो क्या क्या हो जाएगा, ये थ्री एम की फॉर्म में हो गया। ये किस फॉर्म में हो गया, थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में हो गया। अब हम रखते हैं if r is equal to two, तो आर की जगह टू रखेंगे तो ए किसके इक्वल हो जाएगा, थ्री क्यू, और यहाँ वन रखा था, अब क्या रख देंगे यहाँ पे टू रख देंगे। ठीक है, स्केयरिंग बोथ साइड कर लेंगे तो ए स्क्वेयर और इधर अपने पास कितना हो जाएगा, थ्री क्यू प्लस टू का होल स्क्वेयर, और होल स्क्वेयर मैंने अभी आइडेंटिटी आपको नोट करवाई है। ठीक है, तो क्या कर लेंगे यहाँ पे मैं कर देता हूँ थ्री क्यू का square a square plus two का square b square plus two into three q into two, तो ये आ गया नाइन क्यू स्क्वेयर प्लस टू का स्क्वेयर हो गया फोर प्लस थ्री टू जा सिक्स और सिक्स टू जा ट्वेल्व क्यू, ये आ गया अपने पास। ठीक है, अब क्या करते हैं इसमें इसको सिंपल फॉर्म में नोट कर लेते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म पहले हाईएस्ट पावर फिर स्मॉलेस्ट पावर फिर उसे स्मॉलेस्ट। तो ये हो गया nine q square plus twelve q plus का फोर, ये आ गया। ठीक है, तो अब इसमें देखिए क्या इन तीनों टर्म्स के अंदर थ्री कॉमन आ रहा है, नहीं आ रहा। क्या इसके अंदर वन आ रहा है? अगर वन को अलग कर ले और फिर आप थ्री कॉमन ले ले तो इस टाइप का नजर आ रहा है कि हम इसको थ्री एम के फॉर्म में कर ले, तो अभी ये भी नहीं है। ठीक है, तो हमें क्या करना होगा, थोड़ा सा आइडिया लगा लेते हैं। और फोर को हम कैसे नोट कर सकते हैं, फोर को हम लिख सकते हैं three plus one. Three plus one हमने इसलिए लिया, ये किस फॉर्म में हो जाएगा, थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में हो जाएगा। वन तो साइड में रह जाएगा और थ्री इसके साथ आ जाएगा। तो देखिए Nine q square plus twelve q plus three plus का वन। अब यहाँ से और यहाँ तक क्या आ रहा है, थ्री कॉमन आ रहा है। तो थ्री कॉमन लेने के बाद अपने पास क्या बचेगा, यानी कि इन सभी को थ्री से डिवाइड कर लो। थ्री कॉमन का मतलब थ्री बाहर ले लिया, थ्री से डिवाइड करने पर क्या बच गया, थ्री क्यू स्क्वेयर। थ्री से डिवाइड करने के बाद क्या बच जाएगा, फोर क्यू, और थ्री से डिवाइड करने के बाद क्या बचेगा, वन। ठीक है, इसके अंदर से हमने थ्री कॉमन ले लिया प्लस का वन, फिर थ्री थ्री जा नाइन क्यू स्क्वेयर, थ्री फोर जा ट्वेल्व क्यू, थ्री वन जा थ्री, थ्री कॉमन ले लिया हमने। तो अब ये हो गया थ्री और ये ब्रैकेट में हो गया एम और ये हो गया वन। तो वेयर अपने पास यहाँ पे एम किसके इक्वल आ रहा है, three q square plus four q plus one. अब ये किस फॉर्म के जैसा हो रहा है, थ्री एम प्लस वन के जैसा आ रहा है। तो जब हमने जीरो रखा तो क्या फॉर्म आ रही थी, थ्री एम की फॉर्म आ रही थी। वन रखा तो three m plus one, two रखने पर हमारे पास क्या आ गया, थ्री एम प्लस वन। तो ये चीज़ याद रखना है आपको। तो फिर ये हमारे पास एक नंबर हो गया और वन यहाँ पे आ गया। ठीक है, इसमें से थ्री कॉमन लेने के बाद ये बच गया प्लस का वन और ये हो गई एम की वैल्यू, तो क्या आ गया three m plus one. Hence यही हमें प्रूव करना था, the square of any positive integer is either of the form 3m or 3m plus 1 for some integer m। ठीक है, तो ये हो गया हमारा proof. Okay, thank you friends.